नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायमूर्ति संजय यादव जी को यहीं पर मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। केंद्रीय विधि न्यायालय की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार यह नियुक्ति शपथ ग्रहण और कार्यभार संभालने की तिथि से प्रभावी होगी। अब हम श्री संजय यादव जी के विषय में कुछ जानकारी कर लेते हैं। संजय यादव जी का जन्म 26 जून 1961 को हुआ तथा यह 25 अगस्त 1986 को अधिवक्ता के रूप में पंजीकृत हुए। उसके बाद आपने जबलपुर हाईकोर्ट में सिविल, रेवेन्यू और संवैधानिक मामलों में वकालत की। संजय यादव जी मध्य प्रदेश के डिप्टी एडवोकेट जनरल भी रह चुके हैं। 2 मार्च 2007 को वह मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अपर न्यायाधीश नियुक्त हुए और जनवरी 2010 में स्थायी न्यायाधीश बनाए गए। वह दो बार मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। 8 जनवरी 2021 को मध्य प्रदेश हाई कोर्ट से उनका स्थानांतरण इलाहाबाद हाई कोर्ट में कर दिया गया था। वह यहाँ 14 अप्रैल से कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में कामकाज संभाल रहे थे। तो दोस्तों, इतनी सब जानकारी देने का उद्देश्य ये था कि परीक्षा में कई प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? उत्तर है संजय यादव जी। दूसरी बात, उनकी नियुक्ति कब से प्रभावी होगी? तो उनकी नियुक्ति शपथ ग्रहण और कार्यभार संभालने की तिथि से प्रभावी होगी। तीसरा प्रश्न ये किया जा सकता है कि उनका जन्म कब हुआ, वह अधिवक्ता के रूप में पंजीकृत कब हुए। हालांकि इतना ज़्यादा डेप्थ में अभी यूपी पब्लिक सर्विस कमीशन और हाई कोर्ट नहीं जाते हैं, लेकिन आपको नए प्रश्नों के लिए तैयार रहना पड़ेगा। एक अन्य प्रश्न ये बन सकता है कि वह किस हाई कोर्ट से इलाहाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र होकर आए थे, यानी कि वह मूल रूप से किस हाई कोर्ट में वकालत करते थे। तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश, जबलपुर हाई कोर्ट। और एक अन्य प्रश्न ये बन सकता है कि वह किन किन पदों पर रह चुके हैं, तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश के डिप्टी एडवोकेट जनरल रह चुके हैं, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अपर न्यायाधीश नियुक्त हो चुके हैं तथा उसके बाद में स्थायी न्यायाधीश भी बनाए गए तथा दो बार मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। तो जो भी जानकारी मैंने आपको दी है वह अपनी तरफ से अधिक से अधिक जानकारी देने की कोशिश की है, उस पर तरह तरह से प्रश्न बन सकते हैं। चूँकि ये अभी समसामयिक घटना है, इसलिए ये अत्यधिक महत्वपूर्ण हो जाती है। अगर आपको एक बार में सब याद नहीं हुआ हो तो कृपया वीडियो को रोक रोक के उसके पॉइंट्स नोट कर लें और वीडियो को दो तीन बार सुनें। मैं आशा करता हूं कि आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।